स्वागत है आप सभी का Bank Expert के एक फ्रेश वीडियो में। आज के टाइम पर Kotak League Platinum credit card की बहुत हाई डिमांड मुझे दिख रही है, क्योंकि ये कार्ड अभी लाइफ टाइम फ्री भी मिल रहा है और ये रुपए नेटवर्क पर आता है, इस वजह से इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुकी है। वैसे ये कार्ड रेगुलर ट्रांजैक्शंस के लिए काफ़ी अच्छे बेनिफिट ऑफर करता है। तो इस वीडियो में मैं Kotak League Platinum credit card में क्या कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं, क्या इसके चार्जेस वगैरह हैं, वो सब कुछ पूरी डिटेल में आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो Bank Expert चैनल। अगर हमारी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव आपको लगती है तभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा एंड वीडियो को भी लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए अब डिटेल में जानते हैं कि Kotak League Platinum credit card में क्या कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। जैसे कि जो सबसे पहला बेनिफिट इस कार्ड पर यह है कि एवरी 150 रुपीज के स्पेंड पर 4 रिवार्ड पॉइंट मिलता है। आपकी जो स्पेंड है वो कहीं पे भी हो सकती है, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन। आपको 150 के स्पेंड पर 4 रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि अगर आप एक साल में 2 लाख या फिर उससे ज़्यादा स्पेंड करोगे इस कार्ड से, तब जो है 150 के स्पेंड पर 8 रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। और कुछ स्पेशल कैटेगरीज हैं, अगर वहां पे आप 150 रुपीज स्पेंड करोगे फिर भी आपको 8 रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। जैसे कि travel agency, travel operator, package tour operator, airlines, electric sales, durable goods and departmental store. इन सभी कैटेगरीज पर अगर आप 150 रुपीज स्पेंड करोगे तो आपको 8 रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। वैसे ये जो Kotak League Platinum credit card है ये रुपए नेटवर्क पर भी आता है, तो इस कार्ड के थ्रू आप यूपीआई पेमेंट भी कर सकते हो और यूपीआई पेमेंट पर भी आपको सेम रिवार्ड पॉइंट ही मिलेगा। और ये कार्ड ऑफर करता है 1% का फ्यूल सरचार्ज वेवियर। अगर इस कार्ड से आप मिनिमम 500 से लेके 3000 के बीच में फ्यूलिंग कराते हो तो पर ईयर आप 3500 रुपीज तक की सेविंग कर सकते हो इस कार्ड से। और ये कार्ड रेलवे सरचार्ज वेवियर का भी बेनिफिट देता है। जनरली जो दूसरे credit card होते हैं, अगर उनसे IRCTC से आप रेलवे टिकट बुक करते हो तो रेलवे सरचार्ज वेवियर देना पड़ता है, वो आपको इस कार्ड में नहीं देना पड़ेगा। इससे आप एनुअली 500 रुपीज़ तक की सेविंग कर सकते हो। अगर मैं आपको इस कार्ड के माइलस्टोन बेनिफिट के बारे में बताऊं तो अगर आप 6 मंथ्स में 1.25 लाख रुपीस स्पेंड करते हो इस कार्ड से तो आपको 4 PVR ticket मिलेगा या फिर आप 10,000 रिवार्ड पॉइंट भी ले सकते हो। वैसे आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो और हमारा एक WhatsApp channel है, उसे भी जाके आप फॉलो कर सकते हो। WhatsApp channel और Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर मैं लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों के साथ में शेयर करता रहता हूं। और आपको जितना भी रिवार्ड पॉइंट इस कार्ड के थ्रू मिला है उसको आप मल्टीपल कैटेगरीज में जाके रिडीम कर सकते हो, जैसे कि air ticket, cash option, movie ticket या फिर Kotak Mahindra bank का ही एक वेबसाइट है रिवार्ड वाली, वहां पे भी जाके आपको मल्टीपल प्रोडक्ट्स मिलेंगे, उनके अगेंस्ट में भी इन रिवार्ड पॉइंट को आप रिडीम कर सकते हो। बेसिकली रिवार्ड पॉइंट को रिडीम करने के लिए काफी सारे ऑप्शंस यूजर्स के पास मिलते हैं। Kotak League Platinum credit card के अगर इंटरेस्ट रेट के बारे में बताऊं जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस पे लगेगा, जैसे अगर आपका बिल जनरेट हुआ, आपने टाइमली बिल पे नहीं किया तो आपको 3.5% का मंथली इंटरेस्ट रेट देना होगा, जो एनुअली 42% के आसपास होता है। और अगर इस कार्ड का यूज करके आप एटीएम से कैश विड्रॉल करते हो तो पर ट्रांजैक्शन 2.5% या फिर आपको 500 रुपीज़ की एक फीस देनी होगी कैश विड्रॉल करते टाइम। और इस कार्ड का जो ओवर लिमिट चार्ज है वो भी 500 रुपीज़ है। सपोज आपके कार्ड की लिमिट 10,000 रुपीज़ है, लेकिन आप 10,500 या फिर 11,000 इस कार्ड से स्पेंड कर देते हो, then उस केस में आपको 500 रुपीज़ की एक ओवर लिमिट चार्ज देना होगा। और ये कार्ड ऑफर करता है 0.035% का फॉरेक्स मार्कअप फीस, यानी कि इस कार्ड से अगर इंटरनेशनली आप पेमेंट करते हो then उस केस में 0.035% की आपको फीस देनी पड़ेगी। देखा जाए तो ये बहुत ही कम फीस है कंपेरेटिवली दूसरे credit card से। तो अब Eligibility क्राइटेरिया के बारे में भी जान लेते हैं। अगर आपको Kotak league platinum credit card लेना है तो यहाँ पे जो एज है वो 21 ईयर से लेके 65 ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। अगर आप किसी को एड ऑन कार्ड दिला रहे हो, जैसे अपने फैमिली में किसी को आप ये कार्ड दिलाना चाहते हो, तो उसकी जो एज है मिनिमम 18 ईयर्स के आसपास होनी चाहिए। और वहीं पर अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपकी डिसेंट सी इनकम होनी चाहिए और जो सिबिल स्कोर है वो 750 प्लस होना चाहिए। लास्ट 12 मंथ्स में आपकी कोई भी EMI fail वगैरह ना हुई हो। तो बेसिकली कुछ यही क्राइटेरिया है। अगर आप इनको फुलफिल करते हो तो एलिजिबल हो जाते हो इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए। और अभी मार्च का मंथ चल रहा है तो अप्रूवल रेट भी बहुत हाई है इस कार्ड का। और इस कार्ड की अगर फीस के बारे में बताऊं तो इस कार्ड की जो ज्वाइनिंग और एनुअल फीस है वो 499 प्लस GST है। अगर एनुअली आप 50,000 या फिर उससे ज़्यादा स्पेंड करते हो इस कार्ड से then annual fees waive off हो जाती है। लेकिन अभी लिमिटेड टाइम के लिए ये कार्ड आपको कंप्लीटली लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। तो जब ये कार्ड आपको अप्रूव होकर मिल जाएगा then उसके बाद में ना तो आपको कभी ज्वाइनिंग फीस देनी होगी इस कार्ड के लिए और ना ही कभी आपको एनुअल फीस देनी होगी। Then उस केस में ये कार्ड बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल लगता है। तो अब यहाँ पे अगर कंक्लूजन की बात करें तो मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर ये कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है और आप इस कार्ड को रेगुलर अपनी ट्रांजेक्शन्स के लिए यूज़ करते हो तो काफ़ी अच्छे रिवार्ड पॉइंट ये कार्ड ऑफर करता है। और अभी ये रुपए नेटवर्क पर आता है तो UPI payment भी इस कार्ड के थ्रू आप कर सकते हो। तो बेसिकली कार्ड मुझे रेगुलर यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा सही लगा और जैसे कि Kotak Mahindra बैंक्स के कार्ड पर काफ़ी बार ऑफर भी आता है ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, तो वो सारे ऑफर्स भी एप्लीकेबल होंगे इस कार्ड के थ्रू। बाकी अगर आपका अभी भी कोई कंफ्यूजन क्वेरी हो इस कार्ड को लेके तो कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं मिलता हूं आपसे अपनी अगले वीडियो में।